नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज सवालों से रेवड़ी मास्टर केजरीवाल को सुलगाएंगे और आम आदमी पार्टी के झूठ से पर्दा उठाएंगे, क्योंकि इस नटवरलाल केजरीवाल ने दिल्ली के एक खिलाड़ी का ऐसा अपमान किया जिससे पूरा देश इन पर थू-थू करने लगा। दरअसल commonwealth games में महिला पहलवान दिव्या काकरान ने कांस्य पदक जीता है, देश का मान बढ़ाया है। इस जीत पर दिव्या को चारों ओर से बधाइयां मिल रही हैं, जश्न मनाया जा रहा है। लेकिन जिस दिल्ली में दिव्या रहती है वहां के मुखिया केजरीवाल जमकर उनकी बेइज्जती कर रहे हैं। केजरीवाल सरकार है कि उनका सम्मान करने की बजाय, उनका हौसला बढ़ाने की बजाय उनका अपमान करने में लग गई है। न बधाई दी न सम्मान राशि। हैरानी की बात तो ये है कि सम्मान राशि के लिए भी केजरीवाल ने इस खिलाड़ी को यूपी की ओर खदेड़ दिया। इस बात पर जब चारों ओर से घिर गए तो हार कर Twitter पर पहलवान दिव्या को बधाई देने लगे। इस दौरान किसी और ने नहीं बल्कि पहलवान दिव्या काकरान ने उनकी हेकड़ी निकाल दी। Twitter पर दिव्या ने केजरीवाल को ऐसा धोया कि पूरी की पूरी आम आदमी पार्टी बिलबिला उठी, जिससे सवाल सुलग रहे हैं।
महिला खिलाड़ी ने केजरीवाल को किया बेनकाब। क्यों केजरीवाल ने दिव्या का अपमान किया? पहलवान दिव्या का केजरीवाल पर गंभीर आरोप। काकरान पर केजरीवाल ने क्यों बोला झूठ?
केजरीवाल की करतूतों पर खुलासा करें उससे पहले आपको दिव्या का वो ट्वीट दिखाते हैं जिसमें उन्होंने नटवरलाल को बेनकाब करते हुए केजरीवाल का बक्कल उतार दिया और आरोप लगाया कि मेडल की बधाई देने पर दिल्ली के माननीय मुख्यमंत्री जी को तहे दिल से धन्यवाद। मेरा आपसे एक निवेदन है कि मैं पिछले 20 साल से दिल्ली में रह रही हूं और यही अपने खेल कुश्ती का अभ्यास कर रही हूं, परंतु अब तक मुझे राज्य सरकार से किसी तरह की कोई इनाम राशि नहीं दी गई, न कोई मदद दी गई। दिव्या के इस ट्वीट से तो मानो आम आदमी पार्टी में भूकंप आ गया। नेता बौखला उठे और केजरीवाल की जमकर किरकिरी होने लगी। इसी बीच बेशर्मी की हदें पार करने वाला आप विधायक सौरभ भारद्वाज का एक ट्वीट सफाई देते हुए सामने आया, जिसमें लोग खिलाड़ी दिव्या से ही पल्ला झाड़ते नजर आए। सौरभ भारद्वाज ने अपने ट्वीट में बेशर्मी दिखाते हुए क्या कुछ लिखा ये भी बताते हैं। तो उन्होंने लिखा कि बहन, पूरे देश को आप पर गर्व है, लेकिन मुझे याद नहीं आ रहा है कि आप दिल्ली की ओर से खेलती हैं। आप हमेशा से उत्तर प्रदेश की ओर से खेलती आई हैं, लेकिन खिलाड़ी देश का होता है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से आपको सम्मान की उम्मीद नहीं है। मुझे लगता है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री आपकी बात जरूर सुनेंगे। पहली बात तो ये कि खिलाड़ी किसी राज्य का नहीं होता। अगर वो देश का प्रतिनिधित्व विदेश में कर रहा है तो उसे सीधे तौर पर भारत के नाम से जाना जाएगा।
लेकिन केजरीवाल सरकार ने तो दिव्या को यूपी की ओर खदेड़ दिया। कहा वो उनके राज्य की ही नहीं है, यूपी की है। केजरीवाल सरकार से सवाल है कि अगर वो उनके राज्य की नहीं है तो क्या आप उनका अपमान करोगे, उनका हौसला तोड़ोगे? खैर, कोई आप विधायक सौरभ भारद्वाज के इस ट्वीट का जवाब देता उससे पहले खुद ही दिव्या काकरान से आपकी बोलती बंद कर दी। एक सर्टिफिकेट ट्वीट करते हुए उन्होंने लिखा कि 2011 से 2017 तक दिल्ली की ओर से खेली हूं, ये रहा सर्टिफिकेट दिल्ली स्टेट का। अगर आपको अभी भी यकीन नहीं है तो दिल्ली स्टेट से 11 गोल्ड है मेरे, उनके भी सर्टिफिकेट अपलोड कर दूं क्या? बस इसी ट्वीट ने केजरीवाल को बैकफुट पर ला दिया। चारों ओर से नटवर लाल अपनी घिनौनी करतूत पर घिर गए हैं। BJP ने भी अब केजरीवाल को जमकर धोया है और उनकी विज्ञापन नीति पर तंज कसा। BJP प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने कहा कि
ये कहते हैं कि तिरंगे का एडवर्टीजमेंट के जरिए ये रोज तिरंगे की एड लेकर आते हैं केजरीवाल जी, परंतु जो भी तिरंगे का सम्मान करता है, जो भी तिरंगे का मान बढ़ाता है, चाहे वो खिलाड़ी हो, चाहे वो सेना का जवान हो, उनसे सबूत मांगने वाली अगर कोई पार्टी है तो वो है Aam Aadmi Party. If there is one party that always relishes in insulting those who raise the honor of our tricolor, be it the jawan or be it the khiladi, it is the Aam Aadmi Party. पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा कि किस प्रकार से दिव्या काकरन, दिव्या जी कौन है उसकी, उसका परिचय देने की मुझे आवश्यकता नहीं है, पर फिर भी कुछ लोग अगर नहीं जानते होंगे तो दिव्या जी हमारे देश की एक सम्मानित खिलाड़ी है, रेसलर है। रेसलर्स ने कितना नाम बढ़ाया हमारे देश का सीडब्ल्यूजी में और अन्य इवेंट्स में भी। ब्रॉन्ज मेडलिस्ट है इस गेम्स की। इससे पहले 2018 में एशियन गेम्स मेडलिस्ट है। इसके अलावा अर्जुन अवार्डी है, रानी लक्ष्मीबाई अवार्डी है। दिव्या काकरन जी ने 2018 में भी जब देश का मान सम्मान गौरव बढ़ाने के कार्य किए थे, देश को गौरवान्वित किया था और उनके लिए एक फेलिसिटेशन प्रोग्राम आयोजित किया था दिल्ली के मुख्यमंत्री ने, विज्ञापन जीवी जिन्हें कहते हैं, क्रेडिट जीवी, तो उस समय उन्होंने मुख्यमंत्री के समक्ष, दिल्ली के अरविंद केजरीवाल जी के समक्ष और उनकी पार्टी और उनकी सरकार के समक्ष ये बात रखी थी कि वैसे तो हमारा स्वागत सत्कार किया जाता है जब हम मेडल जीत जाते हैं, परंतु जब हम सहायता मांगते हैं, जब हमें समर्थन और सहायता की आवश्यकता होती है, when we need the help the most, आप तो फोन भी नहीं उठाते। उनका पूरा दो मिनट का वीडियो जो उन्होंने सीधी सीधी बातें कही थी अरविंद केजरीवाल जी को, वो मेरे पास है, मैं सुना भी दूंगा अगर आप चाहते हैं तो, वरना ये उपलब्ध है सोशल मीडिया पर भी, मीडिया में भी। 2018 में भी जो बातें उन्होंने कही थी और आज वही वस्तुस्थिति आज भी है। ये 2022 में भी जब उन्होंने पदक जीता तब उन्होंने सोशल मीडिया के माध्यम से ये बात रखी कि 2018 में भी यही स्थिति थी और 2022 में भी कॉन्ग्रेचुलेशन मैसेज तो आ गए, परंतु जो समर्थन मिलना चाहिए था, जो खिलाड़ियों के मनोबल को बनाए रखने के लिए जो चीजें उपलब्ध करनी चाहिए थी राज्य सरकार को, वो नहीं हुई। बस इतनी सी उनकी खता थी, इतनी सी ही गलती थी कि उन्होंने सच बोल दिया केजरीवाल जी से, इतनी सी ही मात्र गलती थी। देश का गौरव बढ़ाने वाली हमारी बेटी, हमारी बहन अगर सच बोल दे तो उन पर पूरा का पूरा आम आदमी पार्टी का पूरा सोशल मीडिया, मीडिया इंफ्रास्ट्रक्चर इस प्रकार से हावी हो गया, इस प्रकार से उनको ह्यूमिलिएट, इस प्रकार से उनको बेइज्जत, इस प्रकार से उनके ऊपर लालचन लगाना, और वो भी किसके द्वारा? आम आदमी पार्टी के मुख्य प्रवक्ता सौरभ भारद्वाज, जो।
तिरंगे का विज्ञापन देकर देशभक्ति दिखाने की नौटंकी तो केजरीवाल जमकर कर रहे हैं, लेकिन तिरंगे की विदेशों में शान बढ़ा रहे खिलाड़ियों का अपमान कर रहे हैं। ये वही केजरीवाल है जो दिल्ली के युवाओं को पढ़ाओ और बढ़ाओ का टीवी पर बैठ बैठ कर ज्ञान दे रहे हैं। कह रहे हैं कि देश का युवा आगे बढ़ेगा तो नाम रोशन होगा, लेकिन जब दिल्ली की एक युवा खिलाड़ी आगे बढ़कर देश का नाम रोशन कर रही है तो केजरीवाल उसकी धज्जियां उड़ा रहे हैं। ऐसे में अब केजरीवाल बुरी तरह घिरे तो बैकफुट पर आ गए। नटवरलाल माफी मांगने लगे, लेकिन BJP ने केजरीवाल की हेकड़ी निकाल कर रख दी। manoj tiwari ने केजरीवाल को घेरते हुए कहा कि केजरीवाल खिलाड़ियों का सम्मान करने और हौसला बढ़ाने के बजाय खिलाड़ियों को नष्ट करने का काम कर रहे हैं। दिव्या का अपमान कर केजरीवाल की अब जान गले में आ गई है। चारों ओर से उन्हें गालियां पड़ रही हैं। सबसे खास बात तो यह है कि जिस यूपी की तरफ केजरीवाल पहलवान दिव्या को खदेड़ रहे थे, उन्हीं यूपी पर थोप रहे थे, वहां की योगी सरकार पुरजोर तरीके से दिव्या काकरान का सम्मान कर चुकी है। योगी सरकार ने केजरीवाल को तमाचा मारते हुए दिव्या को 50 लाख रुपए देने का ऐलान कर दिया है और केजरीवाल को आईना दिखाने का काम किया है। BJP के इस वार और दिव्या के जोरदार खुलासे ने केजरीवाल गैंग की नींद उड़ा दी है। वैसे भी केजरीवाल को अपनी इस हरकत पर शर्म आनी चाहिए, क्योंकि झूठ बोल बोल कर ये दिल्ली के लोगों का पागल बनाने में लगे हुए हैं। लेकिन अब जनता इनकी असली सच्चाई जान चुकी है। खुद दिव्या ने ये खुलासा किया है कि करीब ढाई दशक से मेरे पिता दिल्ली में मजदूरी कर रहे हैं। 22 साल से हम भी यहाँ रह रहे हैं। मैंने दिल्ली में रहकर पहलवानी सीखी और साल 2011 से 2017 तक मैंने दिल्ली के लिए ही खेला, लेकिन मुझे सिर्फ दफ्तरों के चक्कर लगवाए गए, लेकिन न कभी मदद मिली न इनाम राशि, जबकि अन्य राज्यों के खिलाड़ियों को भी केजरीवाल सरकार सम्मानित कर चुकी है। इसलिए मैंने मुख्यमंत्री केजरीवाल को अपना हक याद दिलाया। मैं उनसे कोई भीख नहीं मांग रही हूं। केजरीवाल की कथनी और करनी में फर्क साफ नजर आ रहा है। केजरीवाल बस लोगों के सामने वादे करते हैं और फिर पतली गली से निकल लेते हैं। ऐसे ही उन्होंने दिव्या के साथ भी किया, लेकिन यहां उनकी चालाकी और बेशर्मी पकड़ी गई, जिसके बाद केजरीवाल की जमकर किरकिरी हो रही है। आम आदमी पार्टी बुरी तरह बैकफुट पर आ गई है। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए सवालों के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।